नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। प्राचीन हिंदू धर्म में वैशाख पूर्णिमा का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। वैशाख पूर्णिमा के दिन स्नान एवं दान का बड़ा ही महत्व है। जो भी मनुष्य वैशाख पूर्णिमा के दिन स्नान आदि करके मधुसूदन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करता है, वह समस्त पापों से मुक्त होकर सुख समृद्धि एवं ऐश्वर्य को प्राप्त करता है। वैशाख पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा का विधान किया गया है। जो वैशाख पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करता है, वह अपने समस्त पितरों को तृप्त करता है। इस वर्ष वैशाख पूर्णिमा 16 मई सोमवार के दिन है, इसलिए इस दिन आप शास्त्रों में बताए गए नियमों का पालन करते हुए स्नान आदि करके दान धर्म करें और इस महान कथा को सुने। पद्म पुराण के अनुसार यह कथा साक्षात धर्मराज ने अपने भक्तों को सुनाई थी। मध्य देश में धन शर्मा नामक एक गरीब ब्राह्मण रहता था। उसने अपने जीवन में कभी कोई पाप कर्म नहीं किया था। एक दिन वह पूजन सामग्री लाने हेतु वन में चला गया। वहां पर उसने एक बड़ी ही विचित्र बात देखी। उसे वहां पर वन में तीन महाप्रेत दिखाई दिए, जो बड़े ही दुष्ट और भयंकर थे। धन शर्मा उन्हें देखकर डर गया। उन प्रेतों के केश ऊपर उठे हुए, लाल आंखें और काले काले दांत और सूखा हुआ उनका पेट था। धन शर्मा ने घबराते हुए पूछा, तुम लोग कौन हो? तुम्हारी ये अवस्था कैसे हुई? मुझे तुमसे भय लग रहा है। तुम मुझे कोई हानि न पहुंचाओ। मैं भगवान विष्णु का परम भक्त हूँ, अतः मेरी रक्षा करने से भगवान विष्णु तुम लोगों का कल्याण करेंगे। भगवान विष्णु का नाम सुनते ही वे प्रेत संतुष्ट हो गए। उनका भाव पवित्र हो गया। प्रेतों ने कहा, हे विप्र, तुम्हारे दर्शन मात्र से तथा श्री हरि विष्णु का नाम सुनने से हमारा भाव बदल गया है। हम दयालु हो गए हैं। हम तुम्हें हानि नहीं पहुंचाएंगे। अब हमारा परिचय सुनो। ये पहला कृतज्ञ नामक प्रेत है। इस दूसरे प्रेत का नाम विदैवत है तथा तीसरा मैं हूं। मेरा नाम अवैशाख है। मैं इन तीनों में से सबसे अधिक पापी हूं। इस पहले प्रेत ने सदा ही कृतज्ञता की। यह पिछले जन्म में सुदास नामक मनुष्य था। इसने कभी भी दूसरों के उपकार नहीं माने, दूसरों से मदद लेकर भी उनके साथ धोखा किया और इसी कारण से मृत्यु के पश्चात वह एक प्रेत बन गया। इस दूसरे प्रेत ने देवी देवताओं का पूजन किए बिना ही, उन्हें धन्यवाद दिए बिना ही भोजन ग्रहण किया। इसने अपने गुरु एवं गरीब लोगों को कभी दान नहीं दिया, इसलिए इसका नाम विदैवत पड़ा। ये पिछले जन्म में हरवीर नाम से विख्यात राजा था। रोष, अहंकार तथा नास्तिकता के कारण इसने कभी गुरुजनों का आदर नहीं किया। मृत्यु के बाद नरक में कष्ट भोग कर यह विदैवत नाम से प्रेत बन गया। और अवैशाख नामक तीसरा प्रेत मैं हूँ। मैं पूर्व जन्म में ब्राह्मण था। मध्य देश में मेरा जन्म हुआ था। मेरा नाम गौतम था। मैं वासपुर गांव में निवास करता था। वैशाख मास में मैंने स्नान नहीं किया और दान धर्म भी नहीं किए और भगवान मधुसूदन का पूजन भी नहीं किया। वैशाख मास की पूर्णिमा जो पूर्ण फल प्रदान करने वाली है, उस दिन मैंने स्नान नहीं किया, श्री कृष्ण का पूजन नहीं किया और न ही व्रत का पालन किया। इससे मेरा वैदिक कर्म निष्फल हो गया और अब मैं वैशाख नामक प्रेत होकर इस वन में भटक रहा हूँ। अतः हे ब्राह्मण, मैंने हम तीनों का परिचय तुम्हें दे दिया है। तुम हमारी मुक्ति हेतु कुछ उपाय करो। अथवा मेरा एक पुत्र है जो धन शर्मा नाम से विख्यात है, तुम उसके पास जाकर उसे मेरे बारे में बताओ। उस प्रेत का वचन सुनकर ब्राह्मण को बड़ा दुख हुआ। उसने जान लिया कि ये तीसरा प्रेत ही उसका पिता है। धन शर्मा ने कहा, हे प्रेत, मैं ही आपका पुत्र धन शर्मा हूँ। मैं आपके किसी भी काम न आ सका। मेरा जन्म निरर्थक है। जो अपने पिता का उद्धार न कर सके वह पुत्र पापी होता है। पिताजी, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, कैसे आपका उद्धार करूं? मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। तब वह प्रेत बोला, पुत्र, घर जाओ और आज से पांचवें दिन वैशाख पूर्णिमा आने वाली है, जो सभी प्रकार की उत्तम गति प्रदान करने वाली है तथा देवता एवं पितृ के पूजन के लिए सर्वोत्तम है। वैशाख पूर्णिमा के दिन स्नान आदि करके तिल मिश्रित जल, जल का घड़ा और फल दान करना चाहिए। उस दिन जो श्राद्ध करता है वह उसके पितरों को हजार वर्ष तक आनंद प्रदान करने वाला होता है। इस दिन जो भी मनुष्य जल से भरे हुए सात घड़ों का दान करता है वह अपनी सात पीढ़ियों को तार देता है। तब ब्राह्मण अपने पिता से आज्ञा लेकर अपने घर पर आया और उसने वैशाख पूर्णिमा के दिन पिता के कहे अनुसार सभी पुण्य कर्म किए, स्नान आदि करके मधुसूदन भगवान की पूजा की और दान धर्म किए, जिससे पाप मुक्त होकर सभी प्रेत मुक्त हो गए। इस प्रकार से पद्म पुराण में वैशाख पूर्णिमा का महत्व बताया गया है। यह वैशाख पूर्णिमा की कथा सुनने मात्र से मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है और उसका जीवन सुख समृद्धि से भर जाता है। तो उम्मीद है आपको वैशाख पूर्णिमा की यह कथा पसंद आई होगी। तो कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण, जय यमराज अवश्य लिखें। धन्यवाद।